Good morning student class आज मैं आपको चैप्टर फाइव जिसका नेम है कोल एंड petroleum पढ़ाऊँगी। साथ में ही इस चैप्टर में अंडरलाइन कराऊँगी वीडियो में तो आप उसे अंडरलाइन कीजिए लर्न कीजिए और एज इट इज नोट्स बनाइए। तो सबसे पहले हम इंट्रो पढ़ते हैं। इंट्रो में आया है some exhaustible natural resources like coal, petroleum and natural gas. तो हमें इन तीन वर्ड को जानना है exhaustible limited in nature natural nature के द्वारा मिले हुए रिसोर्सेज संसाधन। ओके कि हम इस चैप्टर में इन तीनों के बारे में जो लिमिटेड हैं सोर्स हमारे अर्थ में उनके बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट है These were formed from dead remain of, of living organisms. So these are called known as fossil fuel. इन्हें हम फॉसिल फ्यूल कहते हैं क्योंकि ये डेड रिमेन्स जो लिविंग बीइंग है जो डेड हैं प्लांट एनिमल्स उनके रिमेन्स से बने हुए हैं। तो आप लिखेंगे फॉसिल फ्यूल की डेफिनेशन। नेचुरल रिसोर्सेज में आपको दो भागों में बांटा है इन और एग्जॉस्टिबल इनएग्जॉस्टिबल और एग्जॉस्टिबल इनएग्जॉस्टिबल को आप यहाँ से लिखेंगे these resources are present in unlimited quantity जो हमारे नेचर में अनलिमिटेड है, जैसे सनलाइट और exhaustible those the amount of these resources are natural like forest wild minerals तो आप फिर समझिए नेचुरल रिसोर्सेज जो नेचर से मिले हों it is divided into two part inexhaustible और एग्जॉस्टिबल दोनों की डेफिनेशन आपको लिखनी है लर्न करनी है विद एग्जाम्पल इसमें फ़र्स्ट टॉपिक जो आपका बुक का है वो कोल है। तो कोल आपने सुना होगा, कोयला। It is a hard as a stone and is black in colour ये स्टोन की तरह हार्ड है और ब्लैक कलर है। इसे आप अंडरलाइन करेंगे। Coal is a one fuel use to cook food earlier it was used in railway engine to produce steam to run engine इसका प्रयोग खाना बनाने में किया जाता था और पहले के समय ट्रेन को चलाने में। आज के समय में ये एज ए फ्यूल के रूप में यूज़ होता है इंडस्ट्री में। Story of coal story of coal को आपको कहाँ से टिक करना है? अबाउट से लेकर आपको इसको यहाँ तक कन्वर्ट इनटू कोल तक टिक करना है। This is the formation of coal and story of coal अब इसको आप हिंदी में समझिए, कहता है तीन थ्री हंड्रेड मिलियन ईयर अगो बहुत पहले अर्थ में डेंस फॉरेस्ट थे।
और ये अचानक से कुछ नेचुरल प्रोसेस हुआ और ये सब कुछ तहस नहस होकर कहाँ चले गए? मिट्टी के अंदर। और मिट्टी के अंदर जाते ही हजारों साल में ये टूटते गए और टूटने के बाद इनमें एक सब्सटेंस बना, एक चीज बनी जिसको कोयले का नाम दिया गया। और ये क्या थे? इनको बनने में टेम्परेचर और प्रेशर दोनों का ही इम्पोर्टेंस थी। और आप कह सकते हो कार्बन का वो स्लो प्रोसेस, स्लो प्रोसेस है जिसमें डेड एनिमल्स आपके कोल में कन्वर्ट हुए, कार्बोनाइजेशन कहते हैं। तो द स्लो प्रोसेस से लेकर कार्बोनाइजेशन तक आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको लिखना है। ये है आपका फॉसिल फ्यूल के कोल के बारे में आपके लिए नॉलेज आपको आना चाहिए, फॉर्मेशन ऑफ कोल। अब नेक्स्ट है, जब हम अपनी कोल को, कोयले को गर्म करते हैं तो हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है, ठीक है। और कोल हमारे इंडस्ट्री में एक यूजफुल प्रोडक्ट के नाम यूज होता है। और इंडस्ट्री में कोल के कुछ प्रोडक्ट हैं, coke, coal and coal gas. उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। Coke is a tough, hard है, पोरस, होल वाला ब्लैक सब्सटेंस है। ये प्योर फॉर्म है किसकी? कार्बन की। और कोक का यूज मैन्युफैक्चर यूज कहाँ करते हैं? मैन्युफैक्चर स्टील और मैनी मेटल को एक्सट्रैक्शन, एक्सट्रैक्शन लिखा है वर्ड ये, इसका मीन सफाई करने में यूज होता है। नेक्स्ट है तो कोल तार, आप जब जानते हो डामर ब्लैक है, थिक लिक्विड है, अनप्लीजेंट इसकी स्मेल है। ये प्रोडक्ट आपको कोल तार यूज कहाँ होता है? मटेरियल फॉर मैन्युफैक्चरिंग में, ठीक है। कई इंडस्ट्रियों में सिंथेटिक ड्रग्स इसमें आपका ये यूज होता है। नेक्स्ट है coal gas obtained during the process of coal to get coke. जब कोल से हम कोक बनाते हैं उस प्रोसेस के अंदर ये गैस हमें मिलती है। ये बहुत यूजफुल है। ये गैस हमें इंडस्ट्री में एज ए फ्यूल के में प्रयोग होती है, ठीक है। और ये तीनों पार्ट आपको लर्न करने हैं। साथ में do you know coal coal types, do you know use और do you know आपका कहाँ सबसे पहले वेल ड्रिल हुआ था, पेनिसिल्वेनिया यूज, ये भी आपको साथ में पढ़ना है, समझना है, लर्न करना है।